इंडियन टीवी न्यूज देश का तेजी से बढ़ता न्यूज नेटफर्क अग लगने से उसमें रखा गया घर का ग्रहस्ती का पूरा सामान भी आग की भेंट चड़ गया वहीं आग की चपेट में आने से पांच बकरियां जल कर मर गई जबकी आग बुझाने के प्रियास में दो लोग भी जुलस गए जिनका प्रात्मिक उपचार रेवतिपूर सामुदायक स्वास्ते केंद्र पर कराया गया उपचार के बार डॉक्टर ने खत्रे से बाहर बताया आपको बता दे कि इस घटना के वज़ज़ से लाखों का नुकसान होने का अनुमान है घटना के जानकारी होते ही ग्रामिनों में अफरात अफरी का माहल बन गया वहीं मौके पर ग्रामिन अपने संसाधनों से आग पर काबो पाने के लिए जुट गए घटना के सुशना मिलते ही रेवति पूर्थाना अध्यक्ष मौके पर पहुंच कर तुरंत अगनी शमन को सुशना दिया गया करीब दो घंटे के बाद दमखल की गाड़ी पहुंची तब तक लोगों का आश्याना आग में जल कर खाक हो गया आपको बता देगी घटना के जानकारी मिलते ही एसजीम सेवराई राजेश प्रशाद चौरसियावार राजेश्वा निरिक्षक राकेश राई और लेखपाल मौके पर पहुंचे और नुकसान का आंकणन कर रिपोर्ट आला धिकारियों को प्रेशित कर दिया गया है वहीं एसजीम ने बताये किया कि सुचना मिलने पर मौके का जायजा लिया और सभी 21 प्रेटों को आर्थिक साहिता के अलावा आवास भी दिलाने का प्रयास किया जाएगा